हेलो फ्रेंड्स वेल्कॉम बैक टू माय चैनल व्लॉग्स विद आरके एंड कैसे हो आप लोग आप सब लोग बहुत अच्छा से होंगे और आज है फर्स्ट जैन टुथाउजन टुथाउजन 2020 और यह इस साल का फर्स्ट व्लॉग होने वाला है तो बस हैपी न्यू यू य काड़ी और दो घुण काल कोकर distintos नांगे और में लुम हुआज को आपने वाले कोई लेकल दो को बना कोई अदिमी अच्छेव ए नहीं के विस लावाद के लाटी माओना से हो भादी आपक लागतना पिजस्ड़ॉगर पीजसंक्त इतिक वाला है गार में हुआि गारे ली अब जो है शाम का टाइम है मैं जस्ट डूटी से आई और जैसे कि पता ही है कोविड केस बहुत ज्यादा बढ़ गए है तो बस आके नहाया हेयर वाश करें इसलिए मेरे बाल भी अभी गीले हैं और यहां पर जो है मैं फटाफट से अभी जो पीज़ा के डो की प्रिपरेश नहीं हो एक बोल में थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा नमक सो गाइस यह जो है यह है ड्राइ इस्ट जिसको हम लोग पीज़ा का बेस बनाने के लिए यूज करेंगे मतलब भटूरे वगएरा किसी भी चीज़ को मैं यह यूज होता है तो बस मैं यही यूज करने वाली हो जाता है उसके बाद मैं लेने वाली हूँ यहां पे इस्ट ब्राइस्ट एक से डेड़ चमच और यह जो है खस-खस के दानों की तरह होता है थोड़ा सा छोटे ही होता है उससे बट उसी फॉर्म में है और उसके बाद मैं यहां पे मिलाओंगी इसको मतलब इसको जो घो और खोल इसको घोल कर ऑदिए और जैसे उनों में हलके से बुलबुले उड़ते उस-तरी के को अप एक यहां पर जो है अब हम बनाने जा रहे हैं पीजा का बेस्स यहां पे मैने मैधा ले लिया है और इसमें मिलाएंगी हम नमक अरांट इतना और यह जो घोल बनाके रखय इसको मैं इसमें डाल दूंगी और उसके बाद में एक सॉफ्ट सा डो बना लेंगे उसके बाद जो है थोड़ा सा तेल लेंगे और इस पर अच्छे से लगए कि अच्छे वाद लेंगे यहां पर जो है हमारा आटा बनके रेडी हो गया है और विसके तो मार्केट में जो है बेस अविलेबल होते हैं अब भी दे रहे हूं बेटू लेकिन घर में बनाना ज्यादा बहतर है तो हम लोग हमेशा घर में ही बना दें तो बस यहां पर बन गया और यहां पर मैं इसको कवर करके ले जाती हूं हीटर के सामने क्योंकि मौसम आज बहुत ज्यादा ठंडा है और हीटर के पास थोड़ा स अब आपर अच्छा होगा तो इसको लिए जाके रख देते हैं हम वहाँ पर तो पर जैसा कि आपने देखा मैंने आटा जो है गूंद के रख दिया है मतलब मैदा गूंद के रख दिया है जब तक वह थोड़ा सा फूले का रेड़ी होगा पीजा का बेस बनाने के लिए त मैं यहाँ पर करने के चेडि यहां पर चेल के हो बताय टाके मेरा समय हो είναι अब मेरा मेरा चैरी है मैं चेयरी मतर चैरी मतर स्थाहु chiar के चैरी मतर थके है चैरी मतर ठील हिते हैं आया है यह लिए पर नहीं और यह पर बीज निकाल दीए और यहां पर डाल दिया और इसको इसमें डाल दिया है ना हाँ अच्छा मैं खोल के दूं आपको यह लो इसमें डालो अलीवा अविम्यूंड उसको तो वेरी गुद्ट यह वाला यह वाला नाओ अचीज़ नहीं है नहीं नहीं है यह बहुँ यह बहुँ leverage कि अल Polize लूमकूल, खरह कि अल लादे अब ही जो है ये खोल नहीं पाती है तो मैं इसको किस तरीके से ओपन करकर के पकड़ा रही हूँ है ना पेचो इसको फेको तो ना एक्टो पेक्टो लो दो मिलके तो फ्रेंट्स हम दौनों ने मिलके पूरी मटर चील लिये ये देखिये क्योंकि अगर ऐसी रहेगी तो ये खराब होने के चांसेस भी जल्दी होते हैं इस तरीके से ये जहांदा दिन चलेगी तो बस ये चील के रख लिये और चेरी ने ममा की बहुत हेल्प कराई है और उसके बाद देखो चेरी खेल रही है पिकाचू का है कैसे बोलता है पिकाचू पिकाचू अच्छा ये था है ना चेरी व्लॉग स्टार्ट कर रही थी है ना मंकू तो बस इसी तरीके से चेरी की मस्ती के साथ हम लोगों का सारा टाइम कर जाता है और मेरे पस जब भी थोड़ा बहुत टाइम होता है तो मैं अपने चैनल के लिए एक आद वीडियो शूट कर लेती हूं और आप लोगों के लिए डाल देती हूं और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहे हैं तो प्लीज यार अपना प्यार दिखाए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंड अन फैमिली में और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफ और ये चैरी की कैप देखिए अभी मैं अपने घर से लेकर आई हूं दिखा दो बेटो अच्छी कर दो कौनसी कैप है ये येलो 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 पिकाचु वाली कैप है है ना ऐसे करो ऐसे हाँ पिकाचु वाली कैप है और कमेंट करके बताईए कि आपको ये मंगो की कैप कैस मैं यहां पे थोड़े से वैसे तो मैंने बाल ड्राइ कर लिया थी थोड़ा से खुला छोड़ दिया है ताकि अच्छे से सूख जाए क्योंकि मैंने जल्दी जल्दी में ड्रायर मारा था अब यहां पे लाइट से खेल रही है जो ऐसे बाल देखो दिखायां चरी पीच्छे से बाल दिखातो हेर स्टैल चरी का चरी का है इस ट्राइल दिखाओ तो जाए पिच्छे से पिच्छे बाल दिखातो है बंदर ये दे तो एक मिनिट रे मांगों पीजा बनना शुरू हो चुका है हमने अपना काम कर दिया है और अभी जो है चॉपिंग चुपिंग हो चुकी है यह बन रही है पीजा की टॉपिंग और यहां पे यह सब ऊपर का सीजनिंग का समान है किच्छन हैंडेड ओवर टू यहां पे हमारा जो पीजा की टॉपिंग है वो रड़ी हो रही है बटर और थोड़ा सा तेल डाला लैसुन डाला जो चॉप किया हुआ रखा था और उसमें टमाटर को टमाटर की हलकी सी उसको चॉपर में करके और वो डाल दिया है बस सो फ्रेंड्स अभी हो गई है एक ट्रेजडी वैसे तो सारी प्रपरेशन अल्मोस्ट हो ही चुकी है यहां पे यह जो पीजा की टॉपिंग है वो भी बनके बढ़िया सी रेडी हो गई है यह देखिए और यह मिक्सज हर्ब्स है स्नैप इन का और इसी की बोटल में हमने ज और जब फ्रिज से चीज निकाला तो यह वाले चीज पड़े हुए थे स्लाइस वाले यह तो बिल्कुल बढ़िया कंडिशन में है लेकिन जो पीजा वाले चीज था इसमें फंगस लग गया है तो यह लास्ट मोमेंट पे गड़बड हो गई है तो फिलाल इसको तो फेक दिया जाए अभी जो है आठ बज रहा है और बस बनाना था सब कुछ रेडी था और जब लास्ट में पीजा वो चीज देखा तो वो खराब हो चुकी है तो यह अभी फटापट से गए है मार्केट और चीज ढूंड के लाएंगे उसके बाद हम आगे का काम करेंगे काफी टाइम से चीज जो है लाके रखे ती तो लग रहा था कि चीज ठीक होगी बट क्योंकि ऐसा कभी हुआ नहीं है लेकिन आज ऐसा हो गया कि चीज खराब हो गई है बट कोई बात नहीं पटापट से लेके आएंगे और फिर हम लोग करते हैं आगे का काम और हमारा जो थोड़ा सा तो फूला हुआ लग रहा है हो जाएगा यहां पी आ चुका है अमूल पीजा चीज मॉजरेला और अब फाइनली बनेगा बढ़िया से हमारा पीजा पीजा का बेस बनना शुरू हो गया है और यह हमारे बड़े शेफ जी बैठे हुए है है ना चैरी चैरी बन रहे है यह पापू का पीजा और यह चैरी का पीजा है ना चैरी हां यह चैरी पीजा कि उन्या जो तानमा पीजा अब एफ माझा बड़े माझा बार यां पापू का बार यह चैरी बना चैरी बनेगा बना जाब पाइने तोस्तों तोस्तुरू है झाल झाल इस तरीके से सारे पीजा हमने बना लिया और बहुत ही यम्मी बने यह देखिये मतलब एकड़ मस्त फ्रेंड्स डिनर वगेरा हमारा हो चुका था वही पीजा खाया था और काफी जादा पेट बहुत ही यम्मी बना था और उसके बाद अभी जो है टाइम हो रहा है एक्जेक 11.30 और सारे काम फिनिश हो चुके हैं किचन क्लीन हो चुकी है सब कुछ फिनिश हो गया है और इस वीडियो को मैं करती हूँ यहीं पर एंड अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे नए हो मेरे चैनल पे तो चैनल को स